Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. तो जैसे आप जानते हैं बेटा कि क्लास नाइन्थ ICSE CHEMISTRY का CHAPTER नंबर 7 जिसका नाम है स्टडी ऑफ गैस लॉज, वो मैंने स्टार्ट कर दिया था एंड उसके दो तीन टॉपिक्स मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं। आज के लेक्चर के अंदर हम सबसे important topic that is BOYLE'S LAW उसको स्टडी करने वाले हैं। और हाँ, साथ में हम उसके कुछ एग्जांपल्स भी करेंगे ताकि आपको जो लॉ है कैसे अप्लाई करना है वो भी अच्छी तरह समझ में आ जाए। और ऊपर जितने भी चैनल और जो पेजेस दिए गए हैं उनके जो लिंक्स है वो हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। सो देखिए बेटा, BOYLE'S LAW को समझने से पहले ना हमें एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट समझना पड़ेगा। और अगर आप ये एक्सपेरिमेंट समझ गए तो देखना BOYLE'S LAW आपको लगेगा कि बहुत ही सिंपल चीज है और उसके जो न्यूमेरिकल करने वो और भी आसान हो जाएंगे। देखिए स्टेप नंबर वन में क्या करते हैं कि पहले हम एक्सपेरिमेंट समझते हैं। देखिए यहां पर क्या है कि मेरे पास ना एक सिरिंज है। अब सिरिंज के बारे में आपको जानते हो क्या है कि एक, अ, सिलेंड्रिकल उसका आउटर सरफेस होता है, राइट। तो ये हो गया इसका पॉइंटिंग एंड, नोजल जिसको कई लोग बोलते हैं, और ये सिरिंज आपका यहाँ पे मैंने बना दिया है। अब सबसे पहले क्या किया, इसके अंदर ना हम जल्दी से पिस्टन लगा देते हैं। ठीक है बेटा, पिस्टन के बारे में भी आप जानते हो। पिस्टन मान लेते हैं बेटा ये मेरा यहाँ पर इसका पिस्टन है और ये हो गया बेटा इसके अंदर का हैंडल। ठीक है, मैं चाहता हूं कि आपको थोड़ा सा अच्छी तरह समझ में आ जाए कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है, ताकि आपको, आ, आप अच्छे से BOYLE'S LAW को समझ सकें। इसके बाद बेटा इसके अंदर तो देखो क्या है, इसके अंदर तो बेटा हमारे पास एयर ही है, कोई बड़ी बात नहीं है। और ये एयर इस नोजल से बाहर ना जाए तो इसके ऊपर हमने क्या लगा दिया, एक वुडन स्टॉपर लगा दिया। तो स्टॉपर लगाने से क्या होगा कि अंदर की जो हवा है वो बाहर नहीं जाएगी। अब हमने क्या किया कि इसके ऊपर ना बेटा धीरे धीरे ना वेट डालने शुरू किया। तो जैसे मैं इसमें वेट डालूंगा तो मेरे को ये ऑब्जर्व होता है कि ये जो पिस्टन है वो धीरे धीरे नीचे की तरफ आपका मूव करना शुरू हो जाता है। मजे की बात यहां पे ये है कि आ, मान लेते हैं कि इनिशियल वॉल्यूम इसका मान लेते हैं बेटा कि V है, ठीक है, और इसमें जब मैंने वेट नहीं रखा था तो उस टाइम इस पे जो प्रेशर था मान लेते हैं P है आपका। अगर मान लीजिए वेट डालकर इसके प्रेशर को मैं डबल कर देता हूं, क्या कर देता हूं बेटा अपना डबल कर देता हूं प्रेशर इसका, तो आपको जान के हैरानी होगी कि इस एक्सपेरिमेंट के दौरान जब ये पिस्टन नीचे जाता है तो जो वॉल्यूम एयर अब ऑक्यूपाई करता है वो एक्चुअली में V by two हो जाता है, मतलब हाफ ऑफ द वॉल्यूम जो इनिशियली वो ऑक्यूपाई कर रहा था।
और उसी तरह जब हमने यहाँ से इस वेट को हटा दिया तो ये पिस्टन अपने आप धीरे-धीरे ऊपर की तरफ मूव करना शुरू हो जाता है। और ये बात बिल्कुल सही है कि जो इसका इनिशियल स्टेज था, मतलब जो फाइनल वॉल्यूम है वो तो आपका we by two है, जब वेट को हटाया, जब ये वॉल्यूम दोबारा वी बना तो इसका जो प्रेशर था ना हमारा डबल हुआ था जो प्रेशर, वो दोबारा कम होकर पी हो जाता है। तो इस पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंट को देखकर हमारे पास बेटा दो तरह के कंक्लूजन्स बनते हैं। तो अब हम कंक्लूजन्स को समझेंगे। पहला कंक्लूजन तो बहुत सिंपल है जो समझ में भी आता है कि an increase in the pressure at constant temperature. देखिए, एक अच्छी बात आपको मैंने पिछले लेक्चर में ही समझाई थी कि जब हम गैस लॉज को स्टडी करते हैं तो तीन डिफरेंट पैरामीटर्स को हमेशा स्टडी किया जाता है। एक तो टेम्परेचर, फिर एक प्रेशर और एक वॉल्यूम। अब जब कभी भी हम किसी दो पैरामीटर्स के बीच में वेरिएशन को स्टडी करते हैं तो जो तीसरा पैरामीटर होता है उसको हमेशा कांस्टेंट स्टडी किया जाता है। इस पर्टिकुलर लॉ के लिए हमें टेम्परेचर को हमेशा कांस्टेंट करना होता है और उसी फिक्स टेम्परेचर के दौरान हम या प्रेशर को कम करते हैं या बढ़ाते हैं और उसके विद रिस्पेक्ट टू वॉल्यूम में क्या चेंज आता है वो ऑब्जर्व किया जाता है। तो पहला कंक्लूजन हमें यह मिलता है कि an increase in pressure at constant temperature. तो याद रखें कि अगर आप कांस्टेंट टेम्परेचर नहीं लिखते हो तो अगर आप मान लो उसकी स्टेटमेंट लिख रहे हो, चाहे आप कंक्लूजन भी लिख रहे हो, तो आपका जो आंसर है वो गलत हो जाएगा। तो इसमें इंपॉर्टेंट जो कीवर्ड है वो कांस्टेंट टेम्परेचर का होता है। तो कहता है an increase in pressure at constant temperature cause a decrease in the volume of the gas. Conversely, मतलब आप उल्टा भी बोल सकते हो कि अगर मैं एक वॉल्यूम ले लूँ और fixed mass of a gas, बेटा ये बात हमेशा याद रखना कि जिस टाइम मैंने आपको वो पिस्टन वाला एग्जांपल दिया था, कौन से वाले का, ये देखिए ध्यान से, ये वाला एग्जांपल दिया था, मैंने क्या कहा था कि अंदर का जो हवा है वो बाहर नहीं जानी चाहिए, उसके लिए मैंने यहाँ पे एक, अ, ये जो स्टॉपर है ये लगाया था। इसका मेन मकसद क्या था? इसका मेन मकसद था to keep the mass of air inside this, uh, syringe constant. तो दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। पहली बात तो देखो ये इंपॉर्टेंट है कि टेम्परेचर कांस्टेंट होना चाहिए, और दूसरी बात ये इंपॉर्टेंट है कि जो यहाँ का जो मास है वो आपका कांस्टेंट होना चाहिए।
उसके बाद आप अपने प्रेशर और वॉल्यूम में वेरिएशन को देख सकते हैं। तो चलिए वापस चलते हैं अपने कंक्लूजन में बेटा। तो ये वो कंक्लूजन है जिसके बारे में हम बात कर रहे थे कि an increase in pressure at constant temperature causes a decrease in the volume of the gas. Conversely, if the volume of a fixed mass of a gas at constant temperature is decreased, तो प्रेशर आपका इंक्रीज कर जाएगा। आप इस तरह भी बोल सकते हो, ऊपर वाली लाइन भी आप बोल सकते हो। और दूसरा कंक्लूजन बिल्कुल इससे उल्टा कि अगर मैं प्रेशर में डिक्रीज करता हूं एट कांस्टेंट टेम्परेचर तो ऑटोमेटिकली उसके वॉल्यूम में भी इंक्रीज आ जाएगा। और कन्वर्सली आप उसको ऐसा भी बोल सकते हो कि मेरे पास एक गैस है जिसका फिक्स्ड मास है एट कांस्टेंट टेम्परेचर, और अगर मैं वॉल्यूम को इंक्रीज कर दूं तो इसका मतलब है कि प्रेशर आपका ऑटोमेटिकली डिक्रीज हो जाएगा। तो I hope ये एक्सपेरिमेंट और ये जो दो कंक्लूजन मैंने आपको बताए वो अच्छी तरह समझ में आगे होंगे। चलिए अब हम बात करते हैं बेटा हमने BOYLE'S LAW की। तो रॉबर्ट बॉयल इन 1662, मैं आपको यहां पे लिख देता हूं बेटा कि कब की बात है ये, 1662 की बात है ये। उन्होंने एक्चुअली इस एक्सपेरिमेंट के अंदर प्रेशर एंड वॉल्यूम को बड़े ध्यान से ऑब्जर्व किया और ऑब्जर्व करने के बाद उन्होंने अपना ये स्टेटमेंट दिया। इस स्टेटमेंट में बोला जाता है कि the volume of a given mass of a dry gas, it is very very important to understand बेटा कि यहां पे गिवन मास है, बेसिकली कि मास आपका कांस्टेंट होना चाहिए, and there is a dry gas. Dry gas का मतलब है इसमें कोई भी वाटर वेपर नहीं है, so it's a completely dry gas. कहते हैं is inversely proportional to its pressure at constant temperature. मतलब कि एट कांस्टेंट टेम्परेचर जो मेरा वॉल्यूम है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है मेरे प्रेशर के। मतलब ये कि अगर किसी वजह से प्रेशर को बढ़ाया जाएगा तो वॉल्यूम जो है गैस की वो कम हो जाएगी और उसी रेट में कम होगी जिस रेट में प्रेशर को बढ़ाया जाता है। मतलब ये कि अगर प्रेशर को डबल करूंगा तो वॉल्यूम आपका हाफ हो जाएगा, अगर प्रेशर को मैं थ्री टाइम्स बढ़ाऊंगा वॉल्यूम आपका वन बाय थ्री टाइम्स हो जाएगा। तो ये बात प्लीज हमेशा याद रखना, it's a very important thing और I hope आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगा कि इसका मतलब क्या होता है। इसके बाद बेटा थोड़ा सा मैथमेटिकल एक्सप्रेशन भी इसका देख लेते हैं। देखिए बेटा क्या चीज है, बहुत सिंपल सी चीज है। मान लेते हैं कि मेरे पास एक कंटेनर है, फिर से हम वही कंटेनर लेते हैं, ठीक है जी, और उस पर एक पिस्टन लगा हुआ है जो हम बार-बार इसके बारे में स्टडी कर रहे हैं। सो ये मेरे पास एक कंटेनर हो गया।
इनिशियली इसके अंदर का जो प्रेशर है वो मान लेते हैं P1 है और इसके अंदर का जो वॉल्यूम है बेटा वो हमारा V1 है, ठीक है। तो प्रेशर बेटा मेरे पास हो गया P1 and volume क्या है बेटा मेरा, that is V1। So BOYLE'S LAW के अकॉर्डिंगली अभी हमने क्या देखा था, हमने ये देखा है कि जो V1 है that is inversely proportional to the pressure P1, ठीक है। किसी भी इंस्टेंट में आप देखेंगे तो अगर प्रेशर P1 होगा तो वॉल्यूम V1 होगा। बेटा एक मैं छोटी सी बात आपसे डिस्कस करूंगा कि जब कभी भी आप ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाते हो तो यहां पर इक्वल टू के साथ एक कांस्टेंट इंट्रोड्यूस होता है। आ, मतलब क्या है, मतलब मैं आपको समझा देता हूं। देखिए मतलब ये है कि V1 is, अब मैं ये हटाने वाला हूं, जब ये हटाऊंगा तो यहां पे एक इक्वल टू का निशान आएगा, साथ में एक कांस्टेंट लग जाएगा that is K, और यहां पर आ जाएगा बेटा आपके पास one upon P one as it is. तो बेटा ये P1 को मैं V1 से मल्टीप्लाई कर दूंगा एंड uh, मेरे पास एज ए रिजल्ट बेटा यहाँ पे क्या आ जाएगा, जैसे आप देख सकते हो कि P1 V1 is equal to K, और K यहाँ पे क्या है बेटा, एक कांस्टेंट है, ठीक है, it is a constant term. तो ये मेरी एक सिचुएशन के बारे में बात हो रही है। चलिए अब हम बात करते हैं दूसरे सिचुएशन की, और दूसरे सिचुएशन में बेटा हम क्या करेंगे कि मेरे पास फिर से मेरे पास वही सेम कंटेनर है, वही गैस है, वही मास है, बस मैंने क्या किया, इसका जो प्रेशर है थोड़ा सा बढ़ाकर या फिर बढ़ा दो या कम कर दो, जो भी मैंने इसका प्रेशर चेंज किया, आ, नया प्रेशर हमारा V2 है, तो उसके कोरस्पॉन्डिंगली जो मेरे पास वॉल्यूम है वो V2 है। सेम मैं इसी तरीके से उसको लिख सकता हूं कि V2 is inversely proportional to 1 by P2, uh, which is equal to, which implies basically इसका मतलब है कि V2 is equal to K1 by P2, और जब ये P2 इधर जाएगा तो ये बन जाएगा बेटा P2 V2 is equal to K, और K यहां पर क्या है बेटा, it is constant. तो एक सिंपल सी बात जो मैं यहां पे समझाना चाहता हूं वो मैं बता रहा हूं, लेकिन एक बार फिर से ध्यान से देख लो कि मेरे पास यहां पर क्या था कि एक कंटेनर था, pressure P1 volume V1, and हमने पढ़ा है कि V inversely proportional to P होता है। जैसे आप इस डायरेक्टली प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाओगे तो यहां पर इक्वल टू का निशान साथ में K introduce हो जाएगा। K का मतलब यहां पे कोई भी कांस्टेंट है, इसकी कोई भी वैल्यू हो सकती है बट कांस्टेंट वैल्यू होगी, ठीक है। आ, दूसरी सिचुएशन के अंदर हमने प्रेशर को चेंज किया, उसके कॉरेस्पॉन्डिंगली हमारे पास एक नया वॉल्यूम बना V2, फिर से हमने थोड़ा सा उसको रीअरेंज किया और मेरे पास फाइनली यहां पर आ जाता है that is P2 V2 equal to K, that is constant.
अब समझने वाली बात बेटा सिर्फ इतनी है कि देखो ये भी आपका कांस्टेंट के बराबर है, ये प्रोडक्ट भी, और ये जो प्रोडक्ट है बेटा ये भी आपका कांस्टेंट के बराबर है। तो क्योंकि दोनों के दोनों कांस्टेंट के बराबर हैं, सिर्फ इसी वजह से हमने क्या किया, हमने यहाँ पे लिख दिया बेटा इस चीज को, that is P1 V1 is equal to P2 V2, क्योंकि ये भी कांस्टेंट के बराबर है, ये भी कांस्टेंट के बराबर, तो मतलब ये दोनों आपस में बराबर होंगे। बेटे ये जो एक्सप्रेशन आप यहाँ पे देख रहे हो, सबसे पहले बात है कि ये होता है एट कांस्टेंट टेम्परेचर। पहले तो प्लीज बेटा ये समझो, ठीक है, कि ये कब होता है। ये तब होता है जब हमारे पास क्या हो, कांस्टेंट टेम्परेचर हो। और सबसे बड़ी बात बेटा कि ये जो एक्सप्रेशन आपको यहाँ पे मिला है, ये वाला जो एक्सप्रेशन यहाँ पे मिला है, इसको कहा जाता है that is BOYLE'S LAW equation. क्या कहते हैं बेटा आपके, that is BOYLE'S LAW equation. ठीक है जी। तो हमने क्या करना है बेटा, बहुत सिंपल सा चीज है, कोई इतना मुश्किल है ही नहीं है। आ, हमने ये देखा कि एक सिचुएशन में प्रेशर V1 था, दूसरे में वॉल्यूम V1 था, उनका जो प्रोडक्ट है वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा। आपको पता है बेटा, सिर्फ इसी वजह से इसकी एक और स्टेटमेंट लिखी जाती है, और वो स्टेटमेंट यही है कि the product of pressure in and volume of the gas at constant temperature is always constant. मतलब ये कि प्रेशर एंड वॉल्यूम का जो प्रोडक्ट होता है कांस्टेंट टेम्परेचर पर हमेशा कांस्टेंट होगा। मतलब अगर एक वैल्यू बढ़ती है, दूसरी वैल्यू इस हिसाब से कम होगी कि उसका प्रोडक्ट कभी भी चेंज नहीं होगा। एक एग्जांपल दे सकता हूं आपको मैं, जैसे कि अगर मैं आपसे ये कहूं कि, अ, अ, देखिए एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूं। मान लीजिए कि मेरे पास प्रेशर बेटा यहाँ पे 2 एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, ठीक है, 2 एटीएम प्रेशर है। वॉल्यूम मान लेते हैं कि उस केस में था हमारे पास, अ, 4, अ, मीटर क्यूब, ठीक है, 4 मीटर क्यूब लेके चल देते हैं, अपनी मर्जी से बना रहा हूं, मुझे पता है ये अजीब लगेगा, बट 4 मीटर क्यूब बेटा क्या है इसका वॉल्यूम है। तो इन दोनों का प्रोडक्ट करेंगे तो आंसर आएगा बेटा 8, अ, एटमॉस्फेयर, अ, अ, that is metre का क्यूब बेटा। तो ये मेरा आंसर आएगा जब इनको आप मल्टीप्लाई करते हो, ठीक है। एक सिंपल सा मैंने आपको यहाँ पर बता, बात बताई है। अच्छा, अब मान लेते हैं कि मैंने उसके प्रेशर को डबल कर दिया, तो प्रेशर को डबल करने का मतलब हुआ कि अब ये 4 एटीएम हमारे पास प्रेशर हो गया, तो बेटा वॉल्यूम उसी रेशियो में कम भी होता है, मतलब यहाँ पर आ जाएगा 2 मीटर का क्यूब। अब भी अगर आप इसका प्रोडक्ट निकालेंगे तो 8 एटीएम मीटर क्यूब आपका आंसर आ जाएगा। सो बेटा मैं बस यही तो समझाने की कोशिश कर रहा था कि बेसिकली प्रेशर और वॉल्यूम में चेंज इस तरीके का आता है कि दोनों का प्रोडक्ट हमेशा क्या होगा, कांस्टेंट। और ये मेरी एक और स्टेटमेंट है BOYLE'S LAW की।
क्लियर हो गया? गुड। अब हमने बेटा स्टडी करना है graphical verification of BOYLE'S LAW. तो मेरे पास बेटा BOYLE'S LAW दिया हुआ है, हमने पढ़ लिया है। अब हमने ग्राफ प्लॉट करने हैं V versus one by P के। एक हम करेंगे V versus P और एक करेंगे PV versus P। तो ये तीन तरह के ग्राफ्स हैं, एक एक करके स्टडी करते हैं और जानते हैं कि एक्चुअली में उसका मतलब क्या है। सो देखिए बेटा, जब भी हम ग्राफ बनाते हैं, जैसे कि V versus one by P हम यहाँ पे लिख रहे हैं, तो हमेशा याद रखें जो पहला टर्म होता है वो हमेशा y axis पे लिया जाता है, जो पहला टर्म होता है, और जो दूसरा टर्म है बेटा वो हमेशा x axis पे लिया जाता है। तो पहले तो इस पे कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कौन सा आपका कहां पर होगा, ठीक है। सो अब अगर मुझे ग्राफ बनाना है तो ग्राफ बनाना बहुत ही आसान है। सबसे पहले मेरे पास ये x axis हो गया और ये मेरा y axis है। यहां पर बेटा वॉल्यूम V है और x axis पे बेटा वन बाय पी मेरा यहाँ पे लिया जाएगा। अब देखो प्लीज समझने की कोशिश करना, आपको 110% समझ में आएगा। देखिए बेटा, अगर मैं वन बाय पी को मान लेते हैं कि ए मान लेता हूं, जस्ट समझाने के लिए कर रहा हूं, है नहीं है, जस्ट आपको बताने के लिए ए मान लेता हूं। तो हमने पढ़ा है बॉयल्स के अकॉर्डिंगली कि v directly मतलब इनवर्सली वन बाय पी होता है। तो वन बाय पी को अगर ए बोलूंगा तो मैं कह सकता हूं ना v directly proportional to a। तो मैं सिर्फ आपको यही कहना चाहता हूं कि वन बाय पी और v ये आपस में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं, लेकिन अगर कोई मुझे प्रेशर और वॉल्यूम बोलेगा तो they are inversely proportional. Please ध्यान से सुनो मैं क्या बोल रहा हूं कि अगर मैं यहां पर V और P की बात करूं तो they are inversely proportional to each other, लेकिन कोई अगर मुझे बोले कि V और वन बाई पी क्या होगा तो मैं बोलूंगा they are directly proportional to each other. So बेटा इसी अब किसी भी दो, कोई भी दो फिजिकल क्वांटिटी जो आपस में डायरेक्टली होती है, आप जब भी उसका ग्राफ बनाएंगे वो ग्राफ हमेशा बेटा आपका इस तरह का बनेगा, ठीक है, इस तरह का बनेगा। तो अगर ये एक इंक्लाइंड स्ट्रेट लाइन आपको यहां पे दिख रही है तो मतलब होता है कि V और वन बाय पी जो है they are, uh, directly proportional to each other. और सबसे बड़ी बात होती है ये जो ग्राफ आपका है ये कहां से होके जाएगा, ये आपका ओरिजिन से होकर जाएगा। प्लीज रिमेंबर बेटा, कहां से जाएगा बेटा, हमेशा ओरिजिन से पास होके ये जाएगा, ठीक है। तो एक सिंपल सी चीज है, I hope आपको ये अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। इसके बाद बेटा नेक्स्ट हम करेंगे V, अ, और P के बारे में। तो ये तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया बेटा। देखो BOYLE'S LAW ने बहुत क्लियरली हमें बताया है कि V inversely proportional to P होता है। तो वन बाई पी के तो डायरेक्टली हुआ, बट अकेला P की बात करूं बेटा तो इनवर्सली होता है। अगर एक कम होगा दूसरा आपका, आ, जो है वो इंक्रीज करेगा।
सो ऐसे सिनेरियो के अंदर जब भी हम ग्राफ बनाएँगे तो बेटा कोई दो क्वांटिटीज जो आपस में इन्वर्सली होती है ना, उसका जो कर्व बनता है, जो ग्राफ बनता है, वो हाइपरबोलिक कर्व होता है, हाइपरबोला उसका स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। सो हाइपरबोलिक कर्व को कैसे बनाते हैं वो मैं आपको बताऊँगा, लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ प्लीज कि वॉल्यूम आपका बेटा जैसे ये रहा, ये आपका बेटा प्रेशर हो गया लाइक this. अब हाइपरबोलिक कर्व बनाने के लिए क्या करना होता है कि यहाँ से ऐसे कर्व नीचे की तरफ आप लेके जाएँगे, ये वाला तरीका, ये जो ग्राफ आप देख रहे हो इसको हाइपरबोलिक कर्व कहते हैं। क्या बोलते हैं? That is hyperbolic curve, ठीक है जी। तो ये आपका हाइपरबोलिक कर्व हो गया। आ, इसमें क्या है, ये शो हो रहा है कि V inversely proportional to जो P है, यहाँ पे आप ले सकते हो, ठीक है जी। ओके, एक बात आपको बेटा मैं और बता दूँ कि ये जो ग्राफ है वो कब टेक प्लेस कर रहे हैं, ये सब टेक प्लेस कर रहे हैं एट कांस्टेंट टेम्परेचर, ठीक है, कांस्टेंट टेम्परेचर। अब पता क्या बेटा, क्योंकि ये कांस्टेंट टेम्परेचर है ना, तो एक ऐसा मैकेनिज्म जिस मैकेनिज्म के अंदर हम अपने टेम्परेचर को कांस्टेंट रखते हैं उसको कहा जाता है बेटा आइसोथर्मल। एक ऐसा प्रोसेस जिस प्रोसेस के अंदर हम अपने टेम्परेचर जो है उसको कांस्टेंट करते हैं उसको आइसोथर्मल कहा जाता है। तो इस प्रोसेस, ये प्रोसेस कुछ और नहीं है बेटा, ये एक आइसोथर्मल प्रोसेस है आपका, ठीक है। और जब कभी भी आइसोथर्मल का नाम आ गया तो समझ जाना बेटा कि ऐसे प्रोसेस की बात हो रही है जिसमें टेम्परेचर क्या है आपका कांस्टेंट है। देखिए बेटा अब हमने करना है पीवी वर्सेस पी का ग्राफ। बहुत ही सिंपल ग्राफ है, स्टेप बाय स्टेप हम उसको स्टडी करेंगे। देखिए बेटा सबसे बड़ी पहली बात इसमें यह है कि ये है मेरा that is pressure into volume versus P का ग्राफ। ओके, सो पहली बात तो ये कि ये आपका यहाँ पर आएगा वाई एक्सिस पे और ये जो आएगा बेटा आपका आएगा एक्स एक्सिस पर। तो जल्दी से पहले हम ग्राफ प्लॉट कर लेते हैं, फिर थोड़ा बहुत उसके बारे में स्टडी करते हैं, ठीक है। तो ये देखिए बेटा ये आपका वाई एक्सिस हो गया, ये आपका एक्स एक्सिस हो गया, यहाँ पर आएगा पी वी का ग्राफ, ठीक है, इसकी वैल्यूज आएँगी, और यहाँ पर बेटा आपका पी की वैल्यूज आएँगी। अब समझने वाली बात क्या है, एक्स एक्सिस में पी जो लिखा है इसका मतलब यह है कि जैसे जैसे मेरी पी की वैल्यू बढ़ती जाएगी ना, वैसे वैसे मेरा जो पीवी है उसमें क्या फर्क पड़ेगा उसका ग्राफ है ये। तो बेटा एक देखो BOYLE'S LAW के अंदर बहुत सिंपल से हमने बात स्टडी करी थी और वो ये स्टडी किया था कि अगर प्रेशर को बढ़ाया जाता है तो उसी रेट में वॉल्यूम आपका डिक्रीज करता है। पढ़ा नहीं कि नहीं पढ़ा आपने, ये वाला स्टेटमेंट पढ़ा था ना हमने कि यार तुम्हारा अगर प्रेशर बढ़ेगा तो तुम्हारा जो वॉल्यूम है वो उसी रेट से कम होगा, सच that कि इन दोनों का जो प्रोडक्ट है वो हमेशा क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। मतलब तुम प्रेशर बढ़ाते जाओ कोई इशू नहीं है, बट वॉल्यूम अपने आप वैसे कम होता जाएगा सो that कि इनका प्रोडक्ट क्या रहेगा हमेशा कांस्टेंट। तो इसलिए प्रेशर बढ़ाने के बावजूद भी पीवी की वैल्यू क्या रहती है, बिल्कुल कांस्टेंट रहती है। तो ये एक स्ट्रेट लाइन बनेगा पैरेलल टू पी एक्सिस, ठीक है, पैरेलल टू Parallel to P axis. याद रखें बेटा हमेशा, बहुत सिंपल सी बात है कि अगर मेरा प्रेशर बढ़ रहा है तो प्रेशर बढ़ने के बावजूद मेरे पीवी की वैल्यू कांस्टेंट होती है, क्योंकि वॉल्यूम उसी रेट में कम हो जाता है ना, इसी वजह से। I hope आपको बेटा ये बात अच्छी तरह समझ में आ गई होगी कि ये तीनों ग्राफ को कैसे किया जाता है। ग्रेट, चलिए अब हम बेटा स्टडी करेंगे BOYLE'S LAW को काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस के हिसाब से कि यार हम कैसे बता सकते हैं कि वॉल्यूम कम होगा या ज्यादा होगा प्रेशर के कम या ज्यादा होने से। आ, बहुत सिंपल है यार, दो मिनट में हम जल्दी जल्दी कर लेंगे। देखिए बेटा, आ, पहले तो बेटा ये समझिए कि हमने काइनेटिक थ्योरी के अंदर क्या पढ़ा था। हमने काइनेटिक थ्योरी के अंदर ये पढ़ा था कि सर अगर मेरे पास मान लीजिए कोई भी एक कंटेनर है और उस कंटेनर के अंदर मान लो गैस के मॉलिक्यूल्स हैं, तो वो मॉलिक्यूल्स जो हैं वो एक्चुअली में रैंडमली मूव करते हैं in all of the direction. They actually collide with each other as well as they collide with the walls of the container. Due to this collision, these molecule exert force per unit area on the walls of the container, and हम ही उस, हम उसको बेसिकली कहते थे it is the pressure exerted by the gas. मतलब एक गैस के जो मॉलिक्यूल्स है वो रैंडमली मूव कर रहे हैं क्योंकि इनके अंदर काइनेटिक एनर्जी होती है जो कि रूम टेम्परेचर की वजह से उनको मिलती है, रैंडमली मूव करते हैं, स्ट्राइक करते हैं वॉल के साथ और प्रेशर एक्सर्ट करते हैं। अब ना प्लीज समझने की कोशिश करना यहाँ पे क्या हो रहा है। और एक बात और, इसके अंदर का जो मास है, गैस का जो मास है वो तो कांस्टेंट है। तो बेटा अगर मास कांस्टेंट है तो क्या मैं कह सकता हूं कि जो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होंगे बेटा, क्या होंगे नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स बेटा, वो भी तो कांस्टेंट ही होंगे, वो तो ना कम ज्यादा हो जाएँगे। तो अब देखिए बेटा, मान लीजिए मैंने इसका प्रेशर लगा दिया, ठीक है, एंड प्रेशर नहीं लगाया, चलो बात की बात करते हैं। आ, मैंने क्या किया, इनिशियली जो था ना इसका वॉल्यूम मान लेते हैं वी है, ठीक है। अब मैंने इसका जो वॉल्यूम है ना हाफ करना है, क्या करना है, वॉल्यूम हाफ करना है, ठीक है जी। तो मैंने ऊपर से क्या लगाया, प्रेशर लगाया। अब सवाल यह है कि ये प्रेशर कितना एक्ट करेगा, तो प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड बेटा। पहली बात, जो मॉलिक्यूल्स हैं उनके बीच में गैप्स होता है, तो जब आप ऊपर से प्रेशर एक्सर्ट करेंगे तो ऑब्वियस है कि ये मॉलिक्यूल एक दूसरे के नजदीक आकर इससे आधा वॉल्यूम आराम से ऑक्यूपाई करेंगे। लेकिन आपने एक चीज नोटिस करी कि जब आप इसका वॉल्यूम आधा कर दोगे, वॉल्यूम आधा करने का मतलब होता है कि ये जो आपका पिस्टन है ना, मान लेते हैं कि आप यहाँ पर ले आए, यहाँ पर पिस्टन ले आए, तो ये जितने भी मॉलिक्यूल्स आपको यहाँ पे दिख रहे हैं ना, मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए यहाँ से हटा रहा हूँ ताकि बेटा आपको क्लैरिटी हो जाए मैं क्या बोलना चाहता हूँ। ये जो ऊपर के तीन थे ना, वो कहाँ आ जाएँगे, वो यहाँ पर आ जाएँगे। तो अब मेरे मॉलिक्यूल्स को मूव करने के लिए जो स्पेस है वो आपने आधी कर दी, स्पेस आधी कर दी, लेकिन अभी भी तो वो रैंडमली मूव कर रहे हैं। तो बेटा स्पेस आधी होने के बावजूद they are moving randomly in all of the direction. तो जो पहले वो जिस रेट से वॉल के साथ कोलाइड कर रहे थे, अब उसके डबल रेट से वो मेरे जो वॉल्स ऑफ द कंटेनर है उससे कोलाइड करेंगे, क्योंकि इनका जो force acting per unit area double हो जाता है, इस वजह से प्रेशर भी क्या हो जाएगा आपका, डबल हो जाएगा। बस यही है काइनेटिक थ्योरी के हिसाब से समझना। अब आप मान लीजिए आप वॉल्यूम को बेटा इससे डबल कर देते हो, सपोज नेक्स्ट केस में क्या करते हो, पिस्टन को आप ऊपर ले जाते हो, वॉल को ऊपर ले जाते हो और वॉल्यूम आप डबल कर दोगे। वॉल्यूम डबल करने से क्या होगा कि मेरे इन्हीं मॉलिक्यूल्स के लिए जो स्पेस है इनिशियल से डबल हो गया, स्पेस ज्यादा बढ़ जाएगा तो नंबर ऑफ कोलिजन्स जो इसकी होंगी वॉल्स ऑफ द कंटेनर के साथ उसकी पॉसिबिलिटी हाफ हो जाएगी, जिसकी वजह से प्रेशर क्या हो जाएगा आपका, हाफ हो जाएगा। सो देखिए बेटा बहुत सिंपल सी बात है, अ, जैसे मैंने आपको कहा कि अगर आपका कंटेनर का वॉल्यूम बढ़ा दिया जाएगा तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स तो उतने ही है, बट वो ज्यादा स्पेस में घूम रहे हैं, उनके बीच में ज्यादा स्पेस आ चुकी है, तो अब वो वॉल्स ऑफ द कंटेनर के साथ जो स्ट्राइकिंग रेट है वो उसका कम हो जाएगा, तो ऑटोमेटिकली जो प्रेशर है वो डिक्रीज हो जाएगा। लेकिन अगर आपने वॉल्यूम को कम कर दिया, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स अभी भी उतने हैं लेकिन उनको कम स्पेस में घूमना पड़ रहा है, तो उनका जो स्ट्राइकिंग रेट है वो ज्यादा होने की वजह से वो ज्यादा प्रेशर एक्सर्ट करते हैं to the walls of the container. तो बस इसी तरह से BOYLE'S LAW को एक्सप्लेन किया जा सकता है with the help of the kinetic theory. I hope आपको ये अच्छी तरह क्लियर हो गया होगा। गुड। तो चलिए अब हमने बेटा बेसिकली स्टडी करना है the significance of the BOYLE'S LAW। देखिए बेटा एक ना सिंपल सी बात आपके साथ मैं शेयर करूंगा। अम, एक बात आप अच्छी तरह जानते हो जो हमने यहां पे स्टडी किया है, और वो ये है कि, अम, कि हमारा जो प्रेशर है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वॉल्यूम होता है। मतलब ये कि अगर मैं प्रेशर को बढ़ा दूं तो वॉल्यूम आपका कम हो जाएगा। और जो मास ऑफ गैस है, मास ऑफ गैस है यार वो तो हमारा कांस्टेंट ही है, ठीक है, वो तो हमारा चेंज नहीं ना हुआ, वो तो हमारा कांस्टेंट ही है। अच्छा दूसरी बात, अगर मैं डेंसिटी ऑफ गैस की बात करूं, डेंसिटी ऑफ गैस की बात करूं, तो बेटा आप अच्छी तरह जानते हो कि डेंसिटी होता है mass of gas divide by the volume of gas, ठीक है जी। अगर प्रेशर को मैं बढ़ाऊं तो वॉल्यूम हो जाएगा कम, मास तो है कांस्टेंट, अगर वॉल्यूम कम हो गया तो डेंसिटी ऑफ गैस बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? बढ़ेगा ना। तो सबसे पहली बात यहां पे यह देखने को मिलती है कि प्रेशर जो है वो actually directly proportional to density of gas होती है, डेंसिटी ऑफ गैस होती है। मतलब ये कि अगर मैं प्रेशर को बढ़ाऊं तो ऑटोमेटिकली जो डेंसिटी होगी गैस की वो क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी।
इसके अलावा हमने बेटा एक चीज और ऑब्जर्व करी है, और वो क्या ऑब्जर्व किया है, तो हाई ऑल्टीट्यूड के अंदर जो माउंटेनियर्स होते हैं वो अपने साथ गैस का टैंक लेके चलते हैं। अब ऐसा क्यों, उसका रीजन क्या है बेटा, इसका रीजन आपको यहीं पे अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा। देखिए बेटा, जैसे जैसे आप, अ, माउंटेन पर चढ़ाई करते हैं, जैसे जैसे ऊपर जाते हो, वैसे वैसे जो हमारा एटमोस, अ, that is atmospheric pressure जो होता है बेटा, फेरिक जो प्रेशर होता है वो एक्चुअली में आपका डिक्रीज होता है, क्योंकि एटमॉस्फेरिक प्रेशर आपका डिक्रीज होता है, ऑल्टीट्यूड के साथ एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होता है ना बेटा। उसी तरह, आ, या उसी की वजह से जो डेंसिटी है एयर की वो भी आपकी कम होनी शुरू हो जाती है। तो जो क्वालिटी ऑफ ऑक्सीजन होती है ना बेटा, हम ब्रीद इन करने के लिए, उसकी वैल्यू कम हो जाती है। इसलिए उस चीज को फुलफिल करने के लिए माउंटेनियर्स अपने साथ गैस का टैंक लेके चलते हैं, ऑक्सीजन टैंक जो है वो साथ लेके चलते हैं, क्योंकि ऊपर जाके ऑक्सीजन कम हो जाती है। क्यों कम हो जाती है? क्योंकि बेटा डेंसिटी ऑफ एयर कम हो जाती है। क्यों कम हो जाती है? क्योंकि एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम हो जाता है। I hope ये बात आपको अच्छी तरह समझ में आ गई होगी। इसके अलावा ना एक छोटा सा नोट और प्लीज समझ लीजिए, और ये छोटा सा ना नोट के साथ साथ ना एक्चुअली मैं, अ, एक मिसकंसेप्शन है जिसको मैं दूर करना चाहता हूं। कई बार ना कई, अ, स्टूडेंट ये कहते हैं कि देखिए BOYLE'S LAW तो सर बिल्कुल सही आपने कहा कि BOYLE'S LAW का मतलब ये हुआ pressure inversely proportional to V होता है एट कांस्टेंट टेम्परेचर। तो जब हम बैलून में हवा ब्लो करते हैं उस टाइम तो ज-, जैसे जैसे वो ब्लो करता है वैसे वैसे उसका तो प्रेशर भी बढ़ रहा है और उसका तो वॉल्यूम भी बढ़ रहा है। तो क्या मेरा इस पर्टिकुलर कंडीशन में जो BOYLE'S LAW है क्या वो इनवैलिड हो जाता है? आंसर है नहीं, बिल्कुल भी नहीं होता। एक बात आप अच्छे से समझ लीजिए जो मैंने आपको BOYLE'S LAW के दौरान भी बताया था कि इसमें टेम्परेचर तो कांस्टेंट होता ही है, लेकिन साथ ही साथ mass of the gas, mass of the gas भी आपका कांस्टेंट होना चाहिए। लेकिन जैसे जैसे आप हवा अंदर ब्लो करते हो तो बेटा मास भी तो इंक्रीज करते जा रहे हो ना, तो आप किस तरह से कह सकते हो कि इस पे आप BOYLE'S LAW लगाओगे? तो BOYLE'S LAW validate करने के लिए मास का कांस्टेंट होना और टेम्परेचर का कांस्टेंट होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। I hope आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा बेटा कि BOYLE'S LAW क्या होता है और, अ, उसकी इक्वेशन क्या है। अब एक काम करते हैं, ये समझने के लिए कि BOYLE'S LAW को कैसे अप्लाई करना है, मैं आपके साथ कुछ एग्जाम्पल शेयर करूँगा। और, अ, एग्जाम्पल मतलब बेसिकली वो तो न्यूमेरिकल्स ही हैं, आप एक एक करके वो न्यूमेरिकल्स करके समझते हैं बेटा कि उसको कैसे किया जाता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं बेटा अपने सबसे पहले और सबसे सिंपल न्यूमेरिकल के साथ। देखिए बेटा, ये सबसे पहला जो आपको, आ, न्यूमेरिकल दिया गया है, इस न्यूमेरिकल में देखो क्या क्या दिया हुआ, थोड़ा पढ़ के देखेंगे और आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। देखिए सबसे पहली बात यहाँ पे दिया हुआ कि a gas occupies 800 centimetre cube under the 760 mm Hg pressure.
Uh, find under what pressure the gas will occupy 380 centimeter cube, the temperature remains constant. तो देखिए बेटा कुछ नहीं करना, P1 V1 देखो और P2 V2 देखो, बराबर करो, आंसर निकालो, दो मिनट का काम है। देखिए बेटा सोल्यूशन करते हैं फटाफट, बहुत सिंपल है। सबसे पहले बेटा इनिशियल वॉल्यूम जो है V1 वो आपको दिया हुआ है 800 सेंटीमीटर का क्यूब एंड प्रेशर P1 आपको दिया हुआ है 760, uh, mm, ठीक है, Hg, ठीक है, एम एम एच जी जो है वो आपको यहाँ पर ऑलरेडी दिया हुआ है। उसी तरह अगर मैं यहाँ पर बेटा, अ, V2 की बात करूं, नया वॉल्यूम क्या है, तो वो आएगा 380 सेंटीमीटर का क्यूब और P2 बस यही तो मुझे फाइंड करना है। अब बॉयल्स की जो इक्वेशन थी वो क्या था, वो था P1 V1 equal to P2 V2, है ना। ये सिंपल सा होता है बेटा। P1 मतलब हो गया 760 mm ऑफ Hg, ठीक है, ऑफ Hg, साथ में आ जाएगा बेटा वॉल्यूम V1 जो कि है हमारा 800, that is centimetre का क्यूब। 800 क्या है, सेंटीमीटर क्यूब है बेटा आपका, which will be equal to 380 centimetre cube into P2। तो बस बेटा ये सारा आप इसके नीचे लेके जाइए। तो बेटा देखो सिंपल सी बात यहाँ पे ये है कि मेरे पास ना, अ, P2 will be equal to 760 into 800, uh, divided by, ये देखिए ये जो 380 है वो ऊपर जाएगा, तो ये आएगा बेटा 380 यहाँ पर। इसको बेटा आपने बस सॉल्व करना है तो आपका आंसर बेटा one sixty, uh, one six zero zero M M आया था बेटा, M M of H G, M M of H G. और अगर आपने इसको सेंटीमीटर में करना है तो डिवाइड बाय 10 कर दीजिए, तो आपका आंसर 160 सेंटीमीटर ऑफ एच जी आपके पास आ जाएगा। तो आप चाहे ऊपर वाले में भी छोड़ सकते हो, 160 के टर्म्स में करना है वो भी कर सकते हो, तो बहुत सिंपल है, ठीक है। एक बार दोबारा देख लीजिए हमने क्या किया। मेरे इस न्यूमेरिकल के अंदर दिया गया है कि gas occupies 800 centimetre cube under 760 mm Hg pressure, find under what pressure the gas will occupy 380 centimetre cube. तो मतलब सिंपल से क्या है कि मुझे इनिशियल वॉल्यूम इनिशियल प्रेशर दिया हुआ है और मुझे फाइंड करना था नया प्रेशर ताकि मेरा ये वॉल्यूम क्रिएट हो सके। तो P1 V1 किया, P2 V2 किया, P2 को फाइंड कर लिया, आसानी से बेटा मेरा आंसर आ गया। तो इस तरीके से आपने ये अपना पहला न्यूमेरिकल को सॉल्व करना था। क्लियर हो गया होगा बेटा किस तरह से आपने करना है। गुड। अब हम बात करते हैं बेटा अपने एग्जाम्पल नंबर 2 की। सो एग्जाम्पल नंबर 2 कहता है कि a gas occupies 600 centimetre cube under a pressure of 700 mm Hg. Find under what pressure the volume of the gas will be reduced by 20% of its initial volume. Uh, the temperature remains constant throughout. देखिए यार बहुत सिंपल सी चीज है। सबसे पहली बात हमें क्या-क्या दिया है वो देख लें फटाफट। देखिए बेटा पहले बात तो V1 आपको दिया हुआ है 600 सेंटीमीटर क्यूब, पहले तो ये दिया हुआ है। अच्छा P1 is given 700 mm H G ये दिया हुआ है, ठीक है। We to, अच्छा बेटा we to के अंदर उसने बोला है कि अब ये वो वॉल्यूम है जिसमें 20% तो खत्म हो चुका है, तो इसका पहले हम एक काम करते हैं, 20% खत्म हो गया है तो इसका मतलब हुआ 20% of, uh, V one that is 600 ये आ गया, ये इससे कैंसिल हुआ, ये इससे कैंसिल होगा, ये 120 आ गया ना। तो ये 120 सेंटीमीटर क्यूब है, ये वो वॉल्यूम है जो रिड्यूस हो चुका है। तो बचा कितना, बचा कितना, उसके लिए 600 में से माइनस कर दो बेटा, अ, 600 में से माइनस कर दो 120 को, ठीक है। तो ये 0 आ गया, ये 8 आ गया, ये 480 हो गया बेटा सेंटीमीटर का क्यूब। तो नया वॉल्यूम जो है बेटा मेरे पास है, अ, that is 480 that is centimetre का क्यूब। तो ये बेटा मेरे पास ऑलरेडी यहाँ पर आ चुका है। अब मुझे क्या करना है, बस कुछ भी नहीं जी, अब तो सिंपल अपनी, अ, BOYLE'S LAW की इक्वेशन लगाएँगे और अपना आंसर निकाल लेंगे जी, यही करना है हमने, कुछ इतना मुश्किल होता नहीं है, बहुत सिंपल होता है। ये समझो कि एग्जैक्टली दिया क्या है और उसके हिसाब से हम अपना आंसर निकाल लेंगे। सो देखिए बेटा हमें क्या क्या दिया था वो ऑलरेडी मैंने यहाँ पे लिख दिया। अब रह गया है, अ, P one V one is equal to बेटा पी टू we to. बेटा अच्छी तरह समझ लो ये कैसे करने हैं, तो इस पे अगर कोई न्यूमेरिकल आएगा तो सॉल्व कर लेना, बहुत ईजी है, ठीक है ना। सो मेरे पास आ गया बेटा 700 इंटू 600 सेंटीमीटर का क्यूब, uh, is equal to बेटा पी टू तो मुझे फाइंड ही करना है, और, uh, we to बेटा 480 सेंटीमीटर का क्यूब। बस आप इसको ऐसे नीचे लेके जाओ तो यहाँ आ जाएगा बेटा 700 इंटू 600, uh, डिवाइडेड बाय बेटा 480, that will be P two. बस आप बेटा इसको सॉल्व करेंगे तो 875 एम एम, uh, ऑफ एच जी ये बेटा आपके पास आंसर आ जाएगा। तो बस आपने इस तरीके से बेटा इसको करना था। I hope आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए अब मैं आपको लेके चलता हूं बेटा अपने, अ, नेक्स्ट न्यूमेरिकल की तरफ। अब इस न्यूमेरिकल के अंदर का है, कहता है the capacity of one cylinder is 4 decimetre cube and, uh, that of the other one is 1 decimeter cube. The pressure in the first cylinder is, uh, 560 millimeters Hg and the other one is the 1000 millimeters Hg. Okay, pressure दिया हुआ है। So both of these cylinder contains carbon dioxide are connected together by a tube fitted with a tap. Uh, what will be the final pressure in the either, uh, cylinder on opening the tap if the te- temperature remains constant? Okay, so इसको समझने से पहले ना पहले क्वेश्चन को ढंग से समझ लेते हैं कि मेरे पास बेटा यहाँ पर क्या था, दो, अ, टैंक्स हैं, ठीक है। ये दोनों टैंक्स बेटा आपस में कनेक्टेड हैं। मैं यहाँ पे पाइप लगा देता हूँ यहाँ पे ऐसे, ठीक है। ये मेरा एक, अ, हो गया लाइक this, ये दो हो गए, ठीक है। अ, इसको बंद कर देते हैं, इसको बंद कर देते हैं और बीच में बेटा टैप लगा दिया जिससे हम जब चाहे इसको खोलकर इधर से उधर गैस को पहुंचाया जा सकता है। अच्छा, तो क्या-क्या दिया हुआ है हम ये देख लेते हैं। सबसे पहले इसमें जो इनिशियल वॉल्यूम है बेटा वो तो हो गया 4 डेसीमीटर क्यूब, है ना, आ, और इसमें है 1 डेसीमीटर क्यूब यहाँ पे हमें दिया हुआ है। इसका इनिशियल प्रेशर है 560 एम एम, है ना, 560 एम एम ऑफ एच जी। इसको दिया हुआ है 1000, हम्म, ये इनिशियल है इनके, हम्म, एम एम ऑफ एच जी, ठीक है, 1000 एम एम ऑफ एच जी। अब इनके न्यू प्रेशर्स निकालने हैं। देखो बेटा, सबसे पहली बात है कि जब आप इस टैप को ऑन करेंगे तो जो हवा है इसमें कार्बन डाइऑक्साइड वो इधर से उधर जाएगी, तो हमें टोटल वॉल्यूम जो मिलेगा उसके हिसाब से हमें अपना आंसर निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो पहली बात ये कि टोटल वॉल्यूम है कितना जब टैप को ऑन किया, वॉल्यूम है कितना, तो 1 decimetre cube plus 4 decimetre cube जो है, आंसर आ गया 5 डेसी मीटर क्यूब, है ना, ये मेरे पास यहाँ पे आ चुका है। अब अगर मैं पहले सिलेंडर की बात करूं, फॉर फर्स्ट सिलेंडर, सिलेंडर की बात करूं, ठीक है, P one V one equal to P two V two, ये हमने लगाना है, ठीक है जी। सो इनिशियल प्रेशर इसका कितना था बेटा, इनिशियल इसका 560 था, लो जी 560 डाल दिया। इनिशियल वॉल्यूम कितना था इसका, 4 डेसीमीटर क्यूब, सिंपल सी बात है। नया प्रेशर क्या होगा ये मुझे फाइंड करना है, बट जो नया वॉल्यूम है वो है अब 5 डेसीमीटर क्यूब। बस इस बात का बेटा आपने ध्यान रखना है, आंसर आपका आ जाएगा। तो जब आप इस P2 को फाइंड करेंगे तो आपका जो आंसर है, जब आप सोल्व करेंगे बेटा आपके पास 448, अ, एम एम ऑफ एच जी आपका आंसर आ जाएगा। तो बेटा ये करना था आपने इस वाले पर्टिकुलर पार्ट के अंदर, क्लियर हो गया। अब अब दूसरे पार्ट का भी कर लेते हैं। अब जब मैं दूसरे पार्ट के बारे में बात करता हूं तो इस केस में फिर से लगाएंगे बेटा, ये है, अ, फोर, अ, सेकंड सिलेंडर, सेकंड सिलेंडर, ठीक है जी। अम, आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। सबसे पहले फिर वही बात बेटा, P one V one equal to, uh, P two V two. देखिए बेटा इस पर्टिकुलर केस के अंदर इनिशियल जो प्रेशर है, अच्छा मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ बेटा, यहाँ पे ये देखो इनिशियल प्रेशर यहाँ पे 1000 दिया था, इनिशियल वॉल्यूम 1 है, फाइनल वॉल्यूम 5 हो जाएगी। नया प्रेशर मुझे फाइंड करना है, वो मैं फाइंड अभी करके आपको बता देता हूँ, ठीक है जी। सो, अ, तो इनिशियल जो प्रेशर है बेटा वो हमारे पास यहाँ पे 1000 दिया हुआ है, ठीक है। इनिशियल वॉल्यूम बेटा 1 हो गया, इज इक्वल टू फाइनल मुझे निकालना है, साथ में V two, V two कितना, फाइव, we to five है आपका। बस जी P2 को सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर बेटा 200, अ, M M of H G आ जाएगा। सो देखो बेटा, आप अच्छी तरह जानते हो कि जब गैस आपका फ्लो करता है एक कंटेनर से दूसरे कंटेनर के अंदर, तब तक फ्लो करता है जब तक आपका प्रेशर जो है दोनों कंटेनर में एक जैसा नहीं हो जाता। तो इनिशियल प्रेशर वहां पे दिया हुआ है और हमने एक, एक कंटेनर का प्रेशर ऑलरेडी निकाल लिया है, दूसरे कंटेनर का प्रेशर हमने निकाल लिया है। तो अब मुझे फाइनल जो प्रेशर निकालना है इन दोनों का सम होगा। फाइनल जो प्रेशर होगा that will be the sum of these two. तो उसमें हमने निकाला था बेटा आई थिंक 448 है ना, 448 एम एम ऑफ एच जी हमने फाइंड आउट किया था और इसके अंदर आया है 200। बस ऐड कर दीजिए बेटा, जो आपका आंसर है वो आ जाएगा 648 एम एम ऑफ एच जी। तो बस इस तरीके से आपने बेटा ये वाला जो क्वेश्चन था उसको कंप्लीट करना था। I hope आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। वेरी गुड। चलिए अब आपको लेके चलता हूं अपने आखिरी न्यूमेरिकल की तरफ। ये थोड़ा सा अलग है, थोड़ा सा इसको समझेंगे। I hope आपको बेटा अच्छी तरह समझ में आ जाएगा, ठीक है। ओके, सो कहता है the volume of the given mass of the, uh, gas with some pieces of marble in a container is 750 mm Hg pressure is 100 ml. If the pressure is changed to 1000 mm H D, Hg, the new volume is, uh, 80 ml. So find the volume occupied by the marble pieces, okay, if the temperature remains constant, ठीक है। ओके, सो मेरी बात समझने की कोशिश करोगे तो I hope आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगा कि मैं क्या बोलना चाहता हूं, ठीक है। हम्म, देखिए अगर मेरे पास कोई भी कंटेनर है, उस कंटेनर के अंदर क्या रखा है, मार्बल रखे हुए हैं। These are the marbles, ठीक है, ये मार्बल्स है। इस मार्बल के अलावा हवा है, ठीक है। इन सब का जो टोटल वॉल्यूम है इनिशियली वो 100 एम एल आपको दिया हुआ है। ये जो मार्बल है लेट कर लेते हैं इसका वॉल्यूम we है, ठीक है जी। तो हवा का वॉल्यूम कितना होगा, प्लीज समझने की कोशिश करो। इसके अंदर ये जो आपको दिया ना यहाँ पे 100 एम एल, ये 100 एम एल एक्चुअली वॉल्यूम है मेरे मार्बल का प्लस गैस का, ये दोनों प्रेजेंट है। मार्बल का मैं वी मान लेता हूं, तो गैस का कितना बचेगा, ऑब्वियस है बेटा 100 माइनस we बचेगा आपके पास। तो P1 जो है इनिशियल केस में 750 mm आपको Hg दिया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं। तो V1 क्या हो जाएगा, देखिए याद रखिए ये गैस के लिए अप्लाई होता है, मार्बल्स के लिए अप्लाई नहीं होता, इसलिए मुझे गैस का वॉल्यूम अलग से फाइंड करना पड़ा। इसलिए यहां पे आएगा 100 माइनस वी एम एल, ये गैस का आपका यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। P2 की बात करें तो नया प्रेशर तो ठीक है, 1000 आपको एम एम एच जी दिया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है। आ, लेकिन अब वो कहता है कि अब जो नया वॉल्यूम है वो 80 है, तो अब 100 की जगह 80 करेंगे तो मार्बल का वॉल्यूम माइनस कर दो तो वो गैस का वॉल्यूम होगा, मतलब ये तो that will be 80 minus V कर दो और यहाँ पर आपका एम एल आ जाएगा, ठीक है। तो बस इस तरीके से बेटा आपने इसको करना था। बाकी बेटा BOYLE'S LAW तो आप अच्छी तरह आप जानते ही, अब इतना ज्यादा, अब तो इजी है आपके लिए, आप अच्छी तरह समझ जाते हो कैसे करना है इसको। तो P1 V1 is equal to बेटा P2 V2 थोड़ा सा अप्लाई कर लेंगे। तो जैसे हम अप्लाई करेंगे देखो बेटा यहाँ पर क्या आ जाएगा। सो P1 बेटा मेरे पास है 750, ठीक है, ये हमारा P1 आ गया। V1 जो था वो यहाँ था 100 माइनस we, V यहाँ पे मार्बल का वॉल्यूम है, is equal to thousand into eighty minus V, ये मेरे पास यहाँ पे आ गया। डन। आ, थोड़ा सा अगर मैं कैलकुलेट करता हूं तो इसको सॉल्व हम करेंगे, सिंपल सी बात ये है, ठीक है। हम्म, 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 मैं सोच रहा हूँ कि थोड़ा ईज वे में हो सकता है, क्योंकि देखो ये जीरो इस जीरो से कट जाएगा, कोई दिक्कत है नहीं है, ठीक है, है नहीं कोई ईज, करना ही पड़ेगा। तो 75 इंटू हंड्रेड करते हैं तो 7500 मेरे पास यहाँ पे आ जाएगा। 75 इंटू we करेंगे तो 75 वी है, is equal to 100 into eighty करेंगे तो 8000 आपके पास आ जाएगा। तो 100 इंटू ये माइनस करेंगे तो माइनस हंड्रेड वी आपके पास आ गया, ठीक है। ये मेरे पास आ चुका है। हम्म, इसको इधर ले जाते हैं जी और इसको इधर ले जाते हैं, मतलब ये कि hundred V minus seventy five V is equal to eight thousand minus seventy five hundred, ये आपके पास आ गया। बस ठीक है, twenty five V is equal to आ जाएगा मेरे पास 500, ठीक है। तो वी मेरे पास आ गया बेटा 500 डिवाइडेड बाय 25, तो पता ही आपको यार ये आपका 5 हो गया, इसको काटेंगे 20 आ जाएगा। सो 20 एम एल जो है वो बेसिकली जो है हमारे मार्बल का वॉल्यूम है, ठीक है। जो पूछा गया मैंने आपका वो फाइंड करके यहाँ पे बता दिया। I hope आपको अच्छी तरह आ, ये जो क्या था आपका BOYLE'S LAW वो अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो आज के लेक्चर के अंदर बेटा हमने discuss किया BOYLE'S LAW के बारे में, बॉयल्स इक्वेशन के बारे में, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के बारे में, और इवन हमने ये जाना कि कैसे आप अपने बॉयल्स इक्वेशन को अप्लाई कर सकते हो। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो please like it, share it and subscribe it. आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.